हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ how the secret changed my life इस बुक से एक ट्रू स्टोरी, सक्सेस स्टोरी जिसका नाम है पापाई। ये स्टोरी है मार्टा मिसिसिपी अमेरिका से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मेरी 21 साल की बेटी और उसका चार साल का कुत्ता पापाई हमारे यहाँ चार महीने तक रहे, जिस दौरान मैंने पापाई की देख रेख की। जब मेरी बेटी दूसरी शहर दूसरे शहर जाकर रहने लगी तो वह लाडले पापाई को अपने साथ ले गई। हमें दो महीने तक उसकी कोई खबर नहीं मिली। फिर एक दिन जब मैंने पापाई के बारे में पूछा तो बेटी ने बताया कि वह जिस मकान में ठहरी थी उसके आँगन से वह कहीं भाग गया था और अब तक नहीं मिला था। मैंने एक पोस्टर तैयार किया और उसकी सौ फोटोकॉपी कराई। जिस इलाके में पापाई गायब हुआ था वहाँ मैंने चारों तरफ पोस्टर लगा दिए। मेरी बेटी ने बताया था कि उसे भागे हुए एक महीना हो चुका है। मैं हैरान थी कि उसने हमें ये बात पहले क्यों नहीं बताई। आंकड़े बताते हैं कि अगर गुमशुदा पालतू पशु पहले तीन सप्ताह में नहीं मिलता है तो उसके मिलने की ज़्यादा संभावना नहीं रहती है। पोस्टर लगाने के बाद मेरे पास उस इलाके से कई फ़ोन आए, जिनमें बताया गया कि उन्हें एक लावारिस कुत्ता दिखा था। फ़ोन करने वालों ने जो जगह बताई, मैं वहाँ दौड़ी दौड़ी गई, लेकिन पापाई कहीं नहीं मिला। फिर एक दिन एक महिला ने फ़ोन करके बताया कि उसे एक कुत्ता मिला है। मैं झटपट उसके पते पर गई, लेकिन वहाँ जाकर पता चला कि वह भी पापाई नहीं था। समय गुजरने के साथ मेरे पोस्टरों की संख्या बढ़ती गई, लेकिन फ़ोन कमाने लगे। मैंने इलाके की छानबीन करने के अलावा अखबार में विज्ञापन भी दिए। मैं लोगों से बातचीत करके उन्हें पोस्टर थमाती रही। तब मुझे द सीक्रेट की कोई जानकारी नहीं थी। इसकी जानकारी तो मुझे तब मिली जब मैं अपने बेटे को कॉलेज घुमाने मिसिसिपी स्टेट यूनिवर्सिटी ले गई और कैंपस के बुक स्टोर में गई। पहली दफ़ा मैंने उस स्टोर से कई चीज़ें खरीदी, लेकिन द सीक्रेट नहीं खरीदी। मुझे वो पुस्तक दिखी ही नहीं। बाद में उसी दिन मेरा बेटा एक पुस्तक खरीदने के लिए हमें दोबारा स्टोर पर ले गया और जब हम बाहर निकलने के लिए कतार में लग रहे थे तब मुझे द सीक्रेट दिख गई। मुझे ज़रा भी पता नहीं था कि इसमें क्या था, लेकिन इसके कवर ने मुझे आकर्षित कर लिया और मैंने इसे ख़रीद लिया। वीकेंड ख़त्म होने पर मैं पुस्तक को घर ले आई और पढ़ने लगी।
इसके बाद मुझे इस बात का एहसास हुआ कि पापाई अब तक घर क्यों नहीं लौटा था। उसके जाने के बाद मैंने उसका पलंग गैराज में रख दिया था। वैसे पलंग मेरी अलमारी में रखा रहता था, लेकिन मैंने इसे इसलिए हटा दिया था क्योंकि अलमारी में उसे देखने से आहत महसूस करती थी। मैंने पलंग दोबारा अलमारी में रख दिया और बाज़ार से उसका आहार भी खरीद लाई। मैं अब भी पोस्टर लगाती थी, लेकिन पापाई के घर लौटने के लिए हर दिन धन्यवाद भी देती थी। वह घर लौट आया है इस बात पर मुझे इतना विश्वास था कि मैं कृतज्ञता के मारे रो पड़ती थी। दो सप्ताह तक कोई फ़ोन नहीं आया, लेकिन इससे मेरे विश्वास में कोई कमी नहीं आई। फिर एक दिन किसी ने फ़ोन पर मुझे बताया कि उसे उस इलाके में एक छोटा कुत्ता दिखा था। यह तब की बात है जब पापाई को खोए हुए सिर्फ दो सप्ताह हुए थे, लेकिन वह मुझे बस इतना बताना चाहता था कि मैं उम्मीद ना छोड़ूं। मुझे यह बात बहुत अच्छी लगी। फिर कुछ घंटे बाद मेरे पास एक और फ़ोन आया। उस आदमी ने मुझे बताया कि पापाई टेक्सास में उसकी भतीजी के पास था। उसने कहा कि जिस वक्त पापाई खोया था उस वक्त उसकी भतीजी वहाँ आई हुई थी और वह उसे स्कूल के पास मिला था, जो उसके लापता होने की जगह के करीब था। भतीजी ने इलाके में कुत्ते के बारे में तहकीकात की थी कि क्या उसे कोई जानता है, लेकिन किसी को कुछ मालूम नहीं था। इसलिए जब भतीजी घर लौटने लगी तो वह उसे अपने साथ ले गई। उसके अंकल कई महीनों से यात्रा कर रहे थे और जब घर लौटकर उन्होंने शहर में मेरे पोस्टर देखे तो उन्होंने अपनी भतीजी को फ़ोन करके बताया कि पापाई का परिवार उसकी तलाश कर रहा है। अंकल ने अपनी भतीजी का नंबर दिया और मैंने फ़ोन करके पूछा कि उसके पास जो कुत्ता है, क्या वह पापाई जैसी हरकतें करता है? और निश्चित रूप से यह वही निकला। अब आप ये सोच रहे होंगे कि मैं पापाई को वापस कैसे ला पाई, जबकि वो टेक्सास में था और मैं मिसिसिपी में। देखिए, बाकी की कहानी ये है कि उसका घर मेरे डैडी के घर से सिर्फ पंद्रह मिनट की दूरी पर था। मेरे डैडी ने पापाई को ले लिया और जब वे मेरे बेटे के स्नातक होने पर यहाँ आएंगे तो वे उसे मुझ तक पहुँचा देंगे। मार्टा जानती थी कि उसे इस बात पर पूरा विश्वास करना था कि पापाई घर पर ही है। जब कोई बहुत प्यारा पालतू पशु खो जाता है तो ये आसान नहीं होता। उसने कुछ स्पष्ट लेकिन बहुत शक्तिशाली कार्य करने का चुनाव किया, जैसे उसका पलंग वापस अपनी अलमारी में रखना और उसका आहार खरीदना, क्योंकि इन कामों से ये संदेश गया कि पापाई घर लौट आया है।
मार्टा का विश्वास इतना दृढ़ हो गया था कि इसकी वजह से वह पपाई के लौटने की कृतज्ञता के मारे रो पड़ी। दृढ़ विश्वास ही सृजनात्मक प्रक्रिया का दूसरा अति महत्वपूर्ण कदम है।